10th class के सभी बच्चोंगा स्वागत है आज हम अर्श्ष्टी में इसके वारें बताने जा रहे हैं अर्श्ष्टी के पेपर को चार हिस्षों में वाटा जाता है पहला इतिहास भूगोल, नागर शात्र और चाथा हिस्षा आपका अर्श्षात्र कहलाता है यह आपको 271 पेइल नमबर पर मिलेगा हमार यह बुक है इसमें पहला लसन है यह और इस पहले लसन का नाम है विकास यानि डब्लमेंट आई इसमें हम चर्चा करें तो हम पाएंगे कि हर वेक्टि अपना विकास चाहता है चाहें वो गरीब है और चाहें वो अभीद है अगर गरीब है तो आगे बढ़ने के लिए औरों की लेविल में आने के लिए अपना विकास चाहता है और जो अमीर है वो अपना लेविल बनाए रखने के लिए लगाता और मेहनत करता है तो विकास का आर्थी यह है कि हम या मनुष्य अपने जीवन के पृतियक छेत्र में सुबह से लेकि रात होने तक और जनम लेने से लेकि मृत्य होने तक जितनी भी क्रियाएं हैं वो सब डबलम्मेंट की अंतरगत ही आती हैं खाना सभी काते हैं लेकिन उनके खाने का तरीका अलग है उनकी डाइट में भोजन में बहुत बड़ा अंतर मिलेगा कपड़े सभी पहनते हैं लेकिन उनके कपड़ों में अंतर मिलेगा यह सब कुछ विकास पर हैं पढ़ते सभी हैं लेकिन सब के पढ़ने के तरीके में कौन आगे बढ़ गया यह विकास पर डिपेंड हैं बोलने चालने का तरीका लिखने का पढ़ने का समाज में विवार करने का यह सब कुछ हमारे विकास पर डिपेंड करता है। यदि ऐसा नहोता तो समाज में दो वर्ग कभी नहीं होते हैं एक अमीर वर्ग और ये गरीब वर्ग। सबसे पहले विकास का अब तो यह है bleiben झीवन के प्रतिय की इस तरह का अची तरीके से विकास करें विकास के चेत्र केőं कौन कौन से हैं विकास के कई चेत्र हैं रहन सहन बिवार साव जिकता राज निते उसके बाद धोजन बस्त चिकित सा आ या स्ट्राइब तो या खोई हाइश कुल करने के बाद बढ़ी अछी नोग्री पा लेता है और को बीट या इक करने के बाद या अच्छी दिग्री प्राप्त करने के बाद भी चाहता है कि दूसरों के लेबिल में आ जाए दूसरा ये भी है कि उसके परिवार का जब इसतर बढ़ेगा शाधी होगी विबाहँ होगा उसके बच्चे होगे तून बच्चों का भी इस तर इसी विकास से जुड़ जाता है विकास कब होना चाहिए जब जब आवशक्ता पड़े तब तब उसका विकास होता रहे विकास कैसे किया जाए अपने पिछले लेविल को ध्यान में रखते हुए यदि व्यक्ति अपना विकास करता है तो उसका विकास बहुत जल्दी आस्मान चूता है और यदि कोई बीच में से ही उडान भरता है, तो वो उडान नहीं भर पाता है, वो ठक जाता है, विकास कहां होना चाहिए, जहां बास्त में आउर्शकता है, विकास भही होना चाहिए, जैसे आपके पास भतपूर किताबे हैं, फिर भी आप किताबे खरीद रहे हैं, और प पूरा ध्यान हमारा रहें साहन पर होना चाहिए विकास का उद्जिश्च क्या है जीवन की सबसे मूल भूत आवशक्ता हैं जो मनुश्री की बताएं गई हैं रोटी कपड़ा और मकान की बताएं गई हैं क्यों कि हमें हर 4 या 5 या 6 घंटे बाद या कम से कम 12 घंटे बाद सुबब काके शान को भूँक लगती हैं उसके लाद कपड़ा हमें 12 घंटे बाद नहीं चाहिए कम से कम एक दिन हम चला सकते हैं इसके बाद मकान हमें रोज नीच निये एक बाड बनवा लिया तो जिददी महार के लिए वो हो जाता है और इसलोट में मिलता रहेगा मिलता रहेगा और जीवन की पहलिया उघ् refractा पूरी होती रह змिय इसी तरीके से कपड़ा यानि बस्त्र कभी हां बुनने की कला थी तो मशीनों से सो बुनने की कला जा चाहिए और हमें बस्त्रों के बस चाहिए बे मार्ग चाहें सडक मार्ग हैं, चाहें रेल मार्ग हैं, चाहें जल मार्ग हैं, तो इस सब में भी विकास जब होगा, याद करिए और नजर डालिए दिली, बॉंबे, कैलकटा या महानगर जितने भी हैं, बे सब इस छेत्र में सब से आगे हैं, बे सब इस छेत्र में सब स करने के लिए हमें आउशक्ता है कि खेतों को समतल बनाकर सुचाई की विवस्था करी जाए हर खेत में हर किसान का अपना टुबैल हो जिससे कि वो दूसरों पानी के लिए निर्वार ना रहे हैं उर्वरक्ट यानि खाद इपजावपन क्योंकि लगातार हम पसल का 30 साल बाद बड़े-बड़े खेतों को छोडी-छोडी खेतों को मिलाकर एक कर दिया जाता है बहुत सी किसान ऐसे हैं जो गरीब थे जगें बहुत से खेत ले रखें लेकिन चटबंदी एक ऐसा कारी करम है सरकार द्वारा जो हर साथ, हर तीस सालवाद, हर जगे इस्थापित होता है और जिससे उसके किसान को जो विखरे हुए खेत थे, बुसर एक जगे पर कर दिये जाते हैं, जिससे कि किसान को कुर्शी कारी करने में आसानी रहे इन सबका उद्देश क्या है, कि बाजार नजदीक रहें, तो फसल का जो भी उत्पादन होगा, वो अधिक साधिक बिखता रहेगा, समय से बिख जाएगा, तो उसका लाव भी किसान को प्राप्त होगा मुल, यदि मुली की जानकारी विकास के चित्र में हम लेकर चल रहे हैं, तो गाउं गापत, रेडियो के दोरा, टेलिजन के दोरा, अक्वार के दोरा मुले गाउं तक पहुँच जाएंगे, और किसान अपनी खसल को विचोलियों से बजाकर सीधा डारेक्ट बजार में ब तो इस तरीके से इस विकास नाम के चाप्टर में अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे 278 नंबर पेज़ पे, यदि कोई परेशानी हो दिया, तो हमारे नंबर दिये गये हैं, इसे आप संपर कर सकते हैं, घर पर रहे हैं, और सुड़क चत रहे हैं, द्यावसाब।